में ये बड़ी बात मानी जा रही है। अर्पिता।
बिल्कुल आशिका, आप रहिए और नजर बनाए रखिए। देखिए, आपसे थोड़ी देर में अमित शाह का कार्यक्रम शुरू होगा, उस पर भी हमारी नजर रहेगी। बढ़ रहे आगे, भारतीय सेना ने लद्दाख में LAC पर चीन को ऐसे घेरा कि उसे अब अपने तंबू उखाड़कर उल्टे पांव वापस जाने पर मजबूर होना पड़ा है। लेकिन चीन को घमंड भारतीय जाबाजों ने कैसे चकनाचूर किया, इस बारे में news18 से Exclusive बातचीत की Northern Command के army commandant lieutenant general YK Joshi ने। लेफ्टिनेंट जनरल YK Joshi ने news18 को बताया कि कैसे चीन भारत की सभी शर्तें मानने को मजबूर हो गया और कैसे भारत ने चीन को फिंगर 8 के पीछे तक ढकेल दिया।
हम आपके साथ लद्दाख से जुड़ रहे हैं और हमारे साथ हैं Northern Army Commander देश के जनरल YK Joshi. General Joshi, बहुत बहुत धन्यवाद हमसे बात करने के लिए। सबसे पहले तो आप हमको समझाइए कि पैंगोंगसो में जो ये पूरा डिसएंगेजमेंट का प्रोसेस चल रहा है, ये कैसा चल रहा है, कहाँ तक पहुंचा है?
ओके श्रेया, ये जो पेंगोंगसो इलाके में डिसएंगेजमेंट का प्रोसेस चल रहा है ये 10 फरवरी को शुरू हुआ है और आज तक मतलब एज ऑन टुडे बिल्कुल स्मूथली कंडक्ट किया जा रहा है। दोनों आर्मीज़ अपना अपना काम कर रही हैं और निभा रही हैं। हमने ये डिसाइड किया था कि ये जो डिसएंगेजमेंट प्रोसेस है ये हम 4 स्टेप में करेंगे और स्टेप 1 में जो हमारे बख्तरबंद गाड़ियां हैं, जो ए व्हीकल्स हैं, टैंक्स हैं, वो दोनों डिसएंगेज होंगे जो कि हो चुके हैं और दोनों तरफ ने अपना अपना मतलब हिस्सा किया है और इसको निभाया है। स्टेप 2 और स्टेप 3 में जो हमारी इन्फेंट्री है जो नॉर्थ बैंक और साउथ बैंक के ऊपर डिप्लॉयड है वो डिसएंगेज होनी है। और स्टेप 4 जो आखिरी स्टेप है उसमें जो हमारी कैलाश रेंज के ऊपर जो हमारे ट्रुप्स डिप्लॉयड हैं रजांगला और सिंगला पास के ऊपर, वो डिसएंगेज करेंगे। और ये हर स्टेप के बीच में हम पूरा मॉनिटरिंग कर रहे हैं, वेरिफिकेशन कर रहे हैं, एक दूसरे के साथ मिलकर बातचीत कर रहे हैं और शाम के टाइम दोनों को एक दूसरे को यकीन दिलाते हैं कि दोनों ने अपना अपना हिस्सा सही तरीके से कर लिया है। अगर किसी को कोई डाउट होता है तो वो हम उनको पॉइंट आउट करते हैं और वो अपनी कार्रवाई करते हैं। फिर हम अगले स्टेप के ऊपर या अगले दिन की कार्रवाई शुरू करते हैं।
सर, 9 महीने का स्टैंड ऑफ रहा है, आपको उम्मीद थी कि ये सारी कार्रवाई जो है ये इतनी झटपट हो जाएगी?
उम्मीद तो नहीं थी, लेकिन जो भारतीय फ़ौज ने कार्रवाई की 29-30 अगस्त को, जो हमने डोमिनेटिंग हाइट्स ऑक्यूपाई की रजांगला, छिनला, कैलाश रेंज के ऊपर, साउथ बैंक पे, नॉर्थ बैंक के ऊपर, तो उसकी वजह से एक्चुअली ये पूरा एक टर्निंग पॉइंट था जिसकी वजह से जो पीपल्स लिबरेशन आर्मी है, चाइनीज़ आर्मी है, वो वापस टेबल के ऊपर आई और हमारे साथ नेगोशिएट किया और फिर ये डिसएंगेजमेंट प्रोसेस अभी शुरू हो गया है।
हाँ, चलिए, दो सवाल थोड़े जो कंसर्न्स हैं और काफ़ी पॉलिटिकली बातें चल रही हैं, तो वो अगर आप उनका जवाब दें अच्छा रहेगा। सबसे पहले तो कहा जा रहा है कि नॉर्थ बैंक में भारत ने अपनी ज़मीन छोड़ दी, हमारी क्लेम लाइन 8 है, हम 3 पे पहुंच गए हैं, बफर जोन हमने अपनी ही टेरिटरी पे बना दिया है और अपनी ही टेरिटरी पे अब हम पेट्रोलिंग नहीं कर पाएंगे। तो इस बात में सच्चाई कितनी है?
ये इसमें कोई सच्चाई नहीं है।
हाँ,
हमने ये एग्री किया है और जो People's Liberation Army, Chinese army already कर रही है कि चाइनीज़ जो हमारे क्लेम लाइन है वो फिंगर 8 तक है और PLA claim line finger 4 तक है। लेकिन हमने उनको ये फोर्स किया है कि जो जितनी भी उनकी फोर्सेस डिप्लॉयड हैं फिंगर 8 और फिंगर 4 के बीच में, जो अप्रैल में वो आए थे मई में, तो वो फिंगर 8 के पीछे चले जाएंगे, यानी कि हमारी क्लेम लाइन से पीछे चले जाएंगे। दूसरा, फिंगर 4 और फिंगर 8 के इलाके में जितना भी इंफ्रास्ट्रक्चर जो उन्होंने बनाया है, उन्होंने जो बंकर बनाए हैं, जो उनके टेंटेज हैं, उनके ट्रेंचेज हैं, उनके हेलीपैड्स हैं और भी बहुत सारे इंफ्रास्ट्रक्चर उन्होंने पिछले 10 महीनों में वहाँ बनाया है, उसको पूरा वो वापस रिस्टोर कर देंगे। उसमें से काफ़ी कुछ हो गया है, काफ़ी कुछ अभी चल रहा है जो हम मॉनिटर कर रहे हैं, हमारे यूएवीज एयर में है, कंटिन्यूसली हम उनको देख रहे हैं और वो पूरा उसको डिस्ट्रॉय कर देंगे और फिंगर 8 के पीछे चले जाएंगे। और तीसरा कि फिंगर 8 के इस तरफ, यानी कि जो हमारा क्लेम्ड इलाका है, उसमें वो कोई भी कार्रवाई नहीं करेंगे, कोई उनकी पेट्रोल नहीं आएगी, कोई उनकी मिलिट्री या सिविल एक्टिविटी कोई भी नहीं होगी, इंक्लूडिंग जो उनका क्लेम लाइन है फिंगर 4 तक, वहाँ तक भी वो नहीं आएंगे। तो ये हमारे लिए तो बहुत बड़ी जीत है।
चलिए, ये बात तो हुई नॉर्थ बैंक की। अब बात करते हैं साउथ बैंक की। यहाँ पे हमारे पास टैक्टिकल एडवांटेज था। आपने बात की कि 29-30 ऑफ अगस्त को हमने वो टैक्टिकल हाइट्स ले ली और उसकी वजह से चाइनीज़ पे बहुत प्रेशर पड़ा। अब सवाल ये है कि अगर इतना हमारे पास टैक्टिकल एडवांटेज है तो हम इतनी आसानी से उसको क्यों जाने दे रहे हैं? और कहीं ऐसा तो नहीं होगा कि हम नीचे आए और वो ऊपर चढ़ गए?
नहीं, ऐसे नहीं होगा, क्योंकि ये एग्रीमेंट हुआ है जो 9th को कमांडर लेवल फ्लैग मीटिंग हुआ है कि जो इलाके हम दोनों साइड्स अभी खाली कर रहे हैं वो दोबारा रीऑक्यूपाई नहीं किए जाएंगे। दूसरा, ये जो हमने टैक्टिकल एडवांटेज गेन किया था, जो हमने क्विड प्रो को एक्शन हमने लॉन्च किए थे और रजांगला छिनला को ऑक्यूपाई किया था, ये एक पर्पज़ के साथ था to give us a leverage to proceed further in the negotiation and go ahead with the disengagement in that area of the north bank, जहाँ पे हमें थोड़ा डिसएडवांटेज था, और वो पर्पज़ हमारा अचीव हो गया है। इसी की वजह से ये डिसएंगेजमेंट प्रोसेस अभी शुरू हुआ है। अब इस लीवरेज को लेकर हम पूरा बाउंड्री इशू तो रिजॉल्व नहीं कर सकते हैं, तो ये हमको समझना चाहिए। जिस पर्पज़ के लिए वो किया गया वो हम उसको हमको सक्सेस मिल गया है। अभी हमने माना है कि जैसे ही डिसएंगेजमेंट हो जाता है उसके 48 घंटे के अंदर अंदर हम 10वां को कमांडर लेवल फ्लैग मीटिंग करेंगे और जो बाकी इश्यूज़ हैं जो कि इतने वॉलेटाइल नहीं है, जहाँ पे सिचुएशन इतनी ख़राब नहीं है, जहाँ पे troops eyeball to eyeball नहीं बैठे हैं, उनको बैठ के नेगोशिएट करेंगे और उनको रिजॉल्व करेंगे।
तो देपसांग क्या सुलझ जाएगा?
देपसांग सुलझेगा, पर हमको ये समझना चाहिए कि देपसांग का इस प्रेजेंट सिचुएशन से कोई लिंक नहीं है।
हाँ।
नंबर एक, ये एक लेगेसी इशू है, ये it is predated. जब मैं 2020 में यहाँ पे था तब से देपसांग इशू एक फ्लैश पॉइंट था। दूसरा, ये जो इलाका है यहाँ पर जो डिफरेंट परसेप्शन है LAC का वो सबसे ज़्यादा है।
तीसरा, यहाँ पर इतनी ज़्यादा फोर्सेस इतनी डिप्लॉयड नहीं है आमने सामने और सिचुएशन वॉलेटाइल नहीं है। ये बहुत ही डायनेमिक सिचुएशन है। जब हमारी पेट्रोल आती हैं वो हमको हमारे क्लेम लाइन तक नहीं जाने देता है, जब उनकी पेट्रोल आती है हम उनको उनकी क्लेम लाइन तक जाने देते हैं। तो ये situation is very very dynamic. तो हमने ये एग्री किया है कि हम इस को कमांडर लेवल फ्लैग मीटिंग के बाद जो भी नेक्स्ट हमारी 10वीं होगी उसमें हम इस इशू को भी बातचीत करेंगे और डिसाइड करेंगे कैसे इसको रिजॉल्व करना है।
सर, आपने तो एक बड़ी जंग देख रखी है, कारगिल हीरो हैं आप, आपकी कहानियां हम सब ने सुनी है। आपको किसी समय पे लगा था कि पिछले ये जो 9 महीने गए हैं इसमें जंग छिड़ सकती है चीन के साथ? कुछ ऐसा समय आया था क्या?
हाँ, कई एक ऐसी सिचुएशंस आई थी जो कि बहुत ही चैलेंजिंग थी, बहुत ही टेंस मोमेंट्स थे। 29-30 को जब हमने रजांगला छिनला की हाइट ऑक्यूपाई की तो न केवल हमारी इन्फेंट्री बल्कि हमारी आर्मर्ड that tanks, हमारी BMP जो मैक फोर्सेज हैं, उन्होंने भी इस इलाके को पूरा ऑक्यूपाई कर लिया था। और ये इलाके में हमने टोटल सरप्राइज अचीव किया था। मतलब उनको जो चाइनीज़ आर्मी थी उनको बिल्कुल पता ही नहीं लगने दिया और हम उनके ऊपर आकर बैठ गए। अब वो चाहते थे कि वो वापस आकर इस इलाके के ऊपर खुद हमारे सामने आकर बैठ सके, पर हमारे लिए उस वक्त गलवान हो चुका था, हमारी रेड लाइंस जो थी वो ड्रॉ हो चुकी थी, हमको बिल्कुल फ्री हैंड दे दिया गया था। तो हमको ये मंजूर नहीं था कि उनके टैंक आकर हमारे सामने आए। तो इस सिचुएशन में 31 की रात को जब हमारे ऊपर, हम टैंक ऊपर बैठे थे, हम टोटली डिप्लॉयड थे और वो अपने टैंक्स लेकर ऊपर आ रहा था, तो जो हमारा टैंक का गनर था या जो हमारा एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल वाला अपने टेलीस्कोप से PLA के टैंक को आता हुआ देख रहा था, उसके लिए तो बहुत आसान था कि वो ट्रिगर दबा देता, जो उसको उसके लिए ट्रेन किया गया है। लेकिन वो ट्रिगर को ना दबाना, उसके लिए बहुत ही आपको बहादुरी, बहुत ही करेज, बहुत ही डिटर्मिनेशन चाहिए, जो कि हमारे सोल्जर्स ने ग्राउंड पे दिखाई और हम इस सिचुएशन को, इस वॉर को एक्चुअली उस दिन अवॉइड कर सके।
आपने गलवान की बात की, अभी तक भारतीय सेना ने हमें ये नहीं बताया, एस्टिमेशन आपके पास है कि गलवान में चीन के कितने सैनिक मारे गए, कुछ बता सकते हैं आप उसके बारे में हमें?
हाँ, तो मैं इसको गेस नहीं करना चाहता हूँ, लेकिन मैं ये ज़रूर बताना चाहता हूँ कि जब ये सिचुएशन हुई तो हमारे जो OPs थे ऊपर बैठे हुए ऑब्जर्व कर रहे थे सिचुएशन को, उन्होंने देखा कि कई एक जो चाइनीज़ आर्मी की कैजुअलिटीज़ को उठा के ले जाया जा रहा था, 50 से ऊपर थी, पर वो फेटल थी कि इंजर्ड थे ये मैं नहीं कह सकता, तो मैं कोई फिगर पे उंगली नहीं रखूँगा, लेकिन काफ़ी उनकी कैजुअलिटीज़ हुई हैं। और हाल ही में आपको पता है कि जो रशियन एजेंसी है तास, उन्होंने एक फिगर थोड़ा 45 चाइनीज़ आर्मी की कैजुअलिटीज़ बताई है, तो I think that could be a good figure to go by.
उससे ज्यादा भी हो सकता है?
ज़्यादा भी हो सकती हैं एब्सोल्युटली।
मेरा आखिरी सवाल, इस समय आपको सैनिक देश की सेना के सैनिक तो देख ही रहे होंगे, उनके परिवार भी देख रहे होंगे। आप उनसे कहना चाहते हैं, कुछ कहना चाहते हैं जो लोग इन पहाड़ों में डटे रहे? एक अग्रेसिव बुली था हमारे सामने, फिर माशाल्लाह माहौल वेदर जो था वो भी बहुत खास नहीं था, -45 -50 डिग्रीज में रहे हैं। उनसे और उनके परिवारों से आप कुछ कहना चाहेंगे?
तो मेरे लिए ये बहुत ही फ़ख्र की बात है, बहुत ही गर्व की बात है कि हमें ये जो सक्सेस मिला है, ये जो जीत मिली है, जिससे कि हमने स्टेटस को एंटे को रिस्टोर कर रहे हैं और चाइनीज़ आर्मी वापस बिना कुछ हासिल किए डिसएंगेज करके वापस जा रही है, ये मुमकिन हो पाया है केवल जो हमारा सोल्जर है, जो हमारे जूनियर लीडर्स हैं, हमारे JCOs हैं, कंपनी कमांडर्स हैं, यंग COs हैं, उनकी बहादुरी, उनकी ग्रिट, उनकी डिटर्मिनेशन की वजह से एक तो चाइनीज़ आर्मी, दूसरा जो हाई अल्टीट्यूड एरिया इलाका है, टेम्परेचर -40 डिग्री टेम्परेचर, मतलब आप इमेजिन कर सकते हैं। तो ये सक्सेस हमको केवल उनकी बहादुरी के कारण हम अचीव कर पाए हैं और जो उनकी फैमिलीज जो अपने जवानों को सपोर्ट किया इस सिचुएशन में, तो all the credit goes to them.
General Joshi, thank you very much, thank you very much for joining us. हमसे बात करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
Thanks, thank you sir.